हेलो दोस्तों, मैं Aakash Garg आज इस वीडियो में आप सभी को एलआईसी के एक इंश्योरेंस प्लान जीवन सरल प्लान के बारे में बताने वाला हूं, जिसका प्लान नंबर है 165। तो एलआईसी ने ये प्लान लॉन्च किया था 16 फरवरी 2004 को। उसके बाद एलआईसी की तरफ से 1 जनवरी 2014 को इस प्लान को बंद कर दिया गया था, यानी कि इस प्लान को विड्रॉ कर लिया गया था। इसका मतलब ये है कि अगर कोई व्यक्ति इस इंश्योरेंस प्लान को अब लेना चाहते हैं तो आप इस इंश्योरेंस प्लान को नहीं ले पाएंगे। तो जो लोग ऑलरेडी इस प्लान को ले चुके हैं वो इस प्लान के बारे में जान सकते हैं। एलआईसी का ये इंश्योरेंस प्लान एलआईसी के बाकी इंश्योरेंस प्लान से काफ़ी अलग है, तो हो सकता है इस प्लान को समझने के लिए आपको थोड़ी सी परेशानी हो, लेकिन मैं पूरी कोशिश करूंगा जिससे आपको इस प्लान के बारे में सारी डिटेल्स आसानी से मिल जाए। तो ये इंश्योरेंस प्लान स्पेशली उन लोगों के लिए बनाया गया है जो लोग एलआईसी में हर महीने पैसे जमा करना चाहते हैं। इसमें आप एक फ़िक्स अमाउंट हर महीने जमा कर सकते हैं, जैसे कि तीन सौ रुपये हर महीना, चार सौ रुपये हर महीना, पाँच सौ रुपये हर महीना। तो जो भी जितना भी अमाउंट हर महीने जमा करना चाहता है वो एक फ़िक्स अमाउंट इसमें जमा कर सकते हैं। उसके अलावा इस प्लान में आपको जो डेथ कवर मिलता है वो काफ़ी अच्छा मिल जाता है। यहाँ पर जो डेथ कवर है वो आपके मंथली प्रीमियम का ढाई सौ गुना होता है, यानी कि उसका दो सौ पचास गुना होता है। अगर एग्जाम्पल लेके समझे तो अगर आप हर महीने चार सौ रुपये जमा करते हैं तो यहाँ पर जो आपका डेथ कवर होगा वो एक लाख रुपए हो जाएगा, यानी कि चार सौ का ढाई सौ गुना हो जाएगा। इसी के साथ यहाँ पर मैं एक बात और बताना चाहूँगा कि यहाँ पर सभी उम्र के व्यक्तियों के लिए जो डेथ कवर का अमाउंट है वो सेम रखा गया है, यानी कि अगर कोई 20 साल का व्यक्ति चार सौ रुपये पर मंथ डिपॉजिट करते हैं प्रीमियम का, तो उनका जो डेथ कवर होगा वो भी ढाई सौ गुना होगा चार सौ रुपये का। और अगर कोई 50 साल का व्यक्ति चार सौ रुपये पर मंथ डिपॉजिट करते हैं तो उनका रिस्क कवर भी ढाई सौ गुना होगा चार सौ रुपये का, यानी कि दोनों ही व्यक्ति को एक लाख रुपए का यहाँ पर डेथ कवर मिलता है। अगर आप यहाँ पे एक हज़ार रुपये पर मंथ डिपॉजिट करते हैं तो एक हज़ार रुपये का ढाई सौ गुना यहाँ पर डेथ कवर मिलने वाला है। तो यहाँ पर काफ़ी लोगों ने सोचा होगा कि अगर एज कम है तो उसका प्रीमियम यहाँ पर कम होना चाहिए, क्योंकि अक्सर देखा जाता है कि जिसकी उम्र कम होती है उसको पॉलिसी में कम प्रीमियम पे करना होता है, क्योंकि जो कम उम्र का व्यक्ति है उसके जो डेथ होने के चांसेस है वो काफ़ी कम होते हैं, और जिसकी उम्र ज़्यादा होती है उसके डेथ होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो जिनकी उम्र ज़्यादा होती है उनका प्रीमियम ज़्यादा होता है, और जिनकी उम्र कम होती है तो उनका प्रीमियम कम होता है। तो एलआईसी ने यहाँ पर सोचा कि ऐसा करना गलत हो सकता है कि दोनों व्यक्तियों को सेम बेनिफिट मिले। तो एलआईसी ने यहाँ पर ऑलरेडी जो मंथली अमाउंट था वो फिक्स कर दिया था, और जो यहाँ पर डेथ कवर का अमाउंट था वो भी दो सौ पचास गुना फिक्स कर दिया था। तो एलआईसी ने यहाँ पर प्रीमियम के अमाउंट को रिड्यूस ना करके एलआईसी की जो मैच्योरिटी वैल्यू थी उसको इंक्रीज कर दिया है, यानी कि जो कम उम्र के व्यक्ति हैं उनको यहाँ पर मैच्योरिटी वैल्यू ज़्यादा मिलेगी और जिनकी उम्र ज़्यादा है उनको मैच्योरिटी वैल्यू यहाँ पर कम मिलेगी। तो अगर हम बात करें जिस व्यक्ति की उम्र 20 साल की है, अगर उसको मैच्योरिटी वैल्यू अठहत्तर हज़ार मिलनी है तो उस जगह पे 50 साल के व्यक्ति को मैच्योरिटी वैल्यू सिर्फ और सिर्फ तिरपन हज़ार रुपये मिलेगी। तो यहाँ पर जैसे जैसे एज बढ़ती जाती है वैसे वैसे मैच्योरिटी का अमाउंट कम होता रहता है। तो यहाँ पर जिस व्यक्ति की एज कम होती है उसको मैच्योरिटी वैल्यू ज़्यादा मिलती है और जिस व्यक्ति की एज ज़्यादा होती है उसको मैच्योरिटी वैल्यू कम मिलती है। हालांकि यहाँ पर जो डेथ कवर होगा वो दोनों का सेम होगा और जो प्रीमियम है वो भी सभी उम्र पर सेम होने वाला है। तो यही रीज़न है कि जिसने कम उम्र में जीवन सरल इंश्योरेंस प्लान को लिया है उसको ज़्यादा मैच्योरिटी बेनिफिट मिलता है और जिसने ज़्यादा उम्र में जीवन सरल प्लान को लिया है उसको मैच्योरिटी पर कम बेनिफिट मिलते हैं। तो आइए सबसे पहले इस प्लान की कंडीशंस जान लेते हैं, उसके बाद मैं आपको एक एग्जांपल लेके इस प्लान के बारे में डिटेल में समझाने वाला हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं मिनिमम एज की, यानी कि इस इंश्योरेंस प्लान को लेने के लिए आपकी उम्र कम से कम कितने साल की होनी चाहिए। तो यहाँ पर वो एज दी गई है 12 साल की, यानी कि अगर आपकी उम्र 12 साल या 12 साल से ज़्यादा की है तो आप इस इंश्योरेंस प्लान को ले सकते थे। उसके बाद अगर बात करें हम मैक्सिमम एज की, तो यहाँ पर मैक्सिमम एज दी गई है 60 साल की, यानी कि 12 साल से ज़्यादा और 60 साल तक के व्यक्ति इस इंश्योरेंस प्लान को ले सकते थे। उसके बाद बात आती है मिनिमम टर्म की, यानी कि कम से कम इस इंश्योरेंस प्लान को आप कितने साल के लिए ले सकते हैं। तो वो टाइम पीरियड यहाँ पे दिया गया है 10 साल का, यानी कि कम से कम आपको 10 साल के लिए ये इंश्योरेंस पॉलिसी लेनी होगी। उसके बाद बात आती है मैक्सिमम टर्म की, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा इस इंश्योरेंस प्लान को आप कितने साल के लिए ले सकते हैं। तो वो यहाँ पर टाइम दिया गया है 35 साल का, यानी कि कम से कम आप 10 साल के लिए इस इंश्योरेंस प्लान को ले सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा 35 साल के लिए इस इंश्योरेंस पॉलिसी को आप ले पाएंगे। उसके बाद बात आती है मिनिमम मंथली प्रीमियम की, यानी कि कम से कम कितना आपको महीने में इसका प्रीमियम देना होगा। तो अगर आपकी उम्र 49 इयर्स है या उससे कम है तो आप यहाँ पे कम से कम दो सौ पचास रुपये पर मंथ का प्रीमियम दे सकते हैं। उसके बाद मैक्सिमम की कोई भी लिमिट नहीं है, आप 300, 400, 500 जो भी आप प्रीमियम देना चाहे वो मैक्सिमम इसमें आप दे सकते हैं। और अगर आपकी उम्र 50 साल या 50 साल से ज़्यादा की है तो उसके लिए मिनिमम जो यहाँ पर प्रीमियम है वो आपको चार सौ रुपये पर मंथ पे करना होगा, यानी कि चार सौ रुपये तो आपको पे ही करना होगा। उससे ज़्यादा अगर आप पे करना चाहते हैं तो वो पे कर सकते हैं। आइए अब एक एग्जाम्पल लेके इस पूरे इंश्योरेंस प्लान को समझते हैं। तो यहाँ पर एग्जाम्पल समझने के लिए मान लेते हैं कोई व्यक्ति है जिसकी उम्र 30 साल की है, वो इस इंश्योरेंस प्लान को लेना चाहते हैं और यहाँ पर वो मंथली प्रीमियम चार सौ रुपये का इसमें देना चाहते हैं। और अगर हम बात करें टर्म की तो मान लेते हैं कि वो 20 साल के लिए इस इंश्योरेंस प्लान को लेना चाहते हैं, यानी कि इस पॉलिसी की मैच्योरिटी 20 साल के बाद होगी। तो यहाँ पर जो अभी उनकी एज है वो 30 साल की हो चुकी है, तो उनको आने वाले 20 सालों के लिए इस पॉलिसी में प्रीमियम की पेमेंट करनी होगी। जब यहाँ पे पॉलिसी के 20 साल पूरे हो जाएंगे तो उस समय इस पॉलिसी की मैच्योरिटी होती है।
तो जैसे कि मैंने आपको बताया, इसमें आपको चार सौ रुपये मंथली प्रीमियम देना होगा। इसमें आप छः महीने में, तीन महीने में या एक साल में भी प्रीमियम दे सकते हैं। अगर आप एक साल का प्रीमियम पे करते हैं तो उसमें आपको दो परसेंट का रिबेट इसमें मिल जाता है। तो अगर हम यहाँ पे मैच्योरिटी की बात करें तो यहाँ पर जब आपकी पॉलिसी ख़त्म हो जाती है, यानी कि 20 साल पूरे हो जाते हैं, तो यहाँ पर आपको मैच्योरिटी का अमाउंट मिलता है। मैच्योरिटी पर आपको मैच्योरिटी सम एश्योर्ड मिलता है और उसी के साथ साथ लॉयल्टी एडिशन मिलता है। अगर हम मैच्योरिटी सम एश्योर्ड की बात करें तो यहाँ पर लगभग लगभग एक लाख नौ हज़ार तीन सौ अस्सी रुपये का मैच्योरिटी सम एश्योर्ड मिलता है। और अगर हम लॉयल्टी एडिशन की बात करें तो लगभग लगभग सत्तर हज़ार रुपये का आपको इसमें लॉयल्टी एडिशन मिल जाता है। तो टोटल इसमें मैच्योरिटी के समय आपको एक लाख अस्सी हज़ार रुपये के करीब अमाउंट इसमें मिल जाता है, जो कि हुआ one lakh seventy nine thousand three hundred eighty rupees. ये जो मैंने आपको लॉयल्टी एडिशन का अमाउंट बताया है वो कोई भी फिक्स नहीं है। ये जो लॉयल्टी एडिशन मैंने आपको बताया है ये फिक्स नहीं होता है, ये एलआईसी की तरफ से टाइम टू टाइम डिक्लेयर किया जाता है। तो अगर हम बात करते हैं मैच्योरिटी सम एश्योर्ड की, तो आइए मैं आपको बता देता हूं कि मैच्योरिटी सम एश्योर्ड कैसे कैलकुलेट करना है। तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिल जाएगा, आप उसे ओपन करके इस वेबसाइट पर आ सकते हैं जो कि है इंश्योरेंस फंडा डॉट इन। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक कैलकुलेटर इस पर आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको एंट्री एज एंटर करनी होगी, तो हम यहाँ पे एंटर कर देते हैं थर्टी ईयर्स। उसके बाद यहाँ पे आपको टर्म एंटर करनी होगी, तो हमने 20 साल एंटर कर दिया है। उसके बाद अगर आप डबल एक्सीडेंटल बेनिफिट लेना चाहते हैं तो इसको यस करना है और उसके बाद आपको यहाँ से बेसिक मंथली प्रीमियम सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आप जितना मंथली प्रीमियम देना चाहते हैं वो एंटर करना होगा, तो हमने चार सौ रुपये एंटर कर दिया है। और उसके बाद जैसे ही आप नीचे आप आएंगे तो यहाँ पर आप देख पाएंगे जो भी हमारी कैलकुलेशन है वो यहाँ पर आ जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी हमारा मैच्योरिटी सम एश्योर्ड है वो एक लाख नौ हज़ार तीन सौ अस्सी रुपये हैं। इसी तरीके से अगर आप यहाँ पे चार सौ रुपये की जगह छः सौ रुपये कर देते हैं तो आपको यहाँ पर छः सौ रुपये के हिसाब से मैच्योरिटी सम एश्योर्ड देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर जितने अमाउंट का भी आप चेक करना चाहते हैं वो चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप नीचे की तरफ देखेंगे तो लॉयल्टी एडिशन भी देखने को मिल जाएगा। तो जैसे कि मैंने आपको बताया सत्तर हज़ार रुपये के करीब इसमें आपको लॉयल्टी एडिशन मिल जाता है। और अगर हम टोटल बेनिफिट की बात करें तो वन लाख सेवेंटी नाइन थाउजेंड के करीब इसमें आपको टोटल बेनिफिट मैच्योरिटी पर मिल जाते हैं। तो इस तरीके से आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया हुआ है उस पर जाके इस कैलकुलेटर से पॉलिसी की maturity value, loyalty value calculate कर सकते हैं। तो आइए अब बात करते हैं डेथ बेनिफिट की। तो यहाँ पर अगर इस पॉलिसी होल्डर की इन 20 साल के दौरान डेथ हो जाती है तो इस पॉलिसी होल्डर के नॉमिनी या फैमिली को डेथ कवर का अमाउंट मिलता है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, जो भी आप मंथली प्रीमियम पे करते हैं उसका यहाँ पर 250 गुना डेथ कवर का अमाउंट मिलता है। तो अगर हम 400 का 250 गुना करते हैं तो एक लाख रुपए का यहाँ पर उनके नॉमिनी को डेथ कवर का अमाउंट मिलता है। इसी के साथ साथ यहाँ पर अगर आपकी पॉलिसी में कोई लॉयल्टी एडिशन है वो दिया जाता है, और जो भी आपने पॉलिसी में यहाँ पर प्रीमियम पे किया है वो भी इसमें ऐड कर दिया जाता है। यानी कि एक लाख रुपए का जो ये रिस्क कवर का अमाउंट है 250 गुना, वो तो मिलेगा ही मिलेगा, उसके अलावा भी आपको दो बेनिफिट इसमें मिल जाते हैं। और अगर आपने अपनी पॉलिसी में एक्सीडेंटल डेथ बेनिफिट लिया है तो अगर एक्सीडेंट के कारण डेथ होती है तो एडिशनल यहाँ पर एक लाख रुपए मिलते हैं। यानी कि एक्सीडेंट डेथ के केस में दो लाख रुपए का अमाउंट मिलता है। इसी के साथ साथ लॉयल्टी एडिशन भी आपके नॉमिनी को मिल जाता है। तो ये हमने बात कर ली है एग्जाम्पल की। तो आइए अब एक ग्राफ की मदद से जानते हैं कि इस पॉलिसी का ज़्यादा बेनिफिट किसको मिलेगा। तो यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं एक ग्राफ अवेलेबल है। इसमें आप देख सकते हैं जैसे जैसे व्यक्ति की एज बढ़ती जाती है वैसे वैसे मैच्योरिटी सम एश्योर्ड कम होता जाता है। इसका मतलब ये है कि अगर किसी कम उम्र के व्यक्ति ने एलआईसी ये पॉलिसी ली है तो उसको यहाँ पर ज़्यादा बेनिफिट मिलते हैं, और अगर यहाँ पर ज़्यादा उम्र के व्यक्ति ने इस पॉलिसी को लिया है तो उनको मैच्योरिटी के समय यहाँ पर कम बेनिफिट मिलते हैं। तो आइए अब बात करते हैं इस प्लान के अदर बेनिफिट्स की। तो यहाँ पर आपको इस प्लान में टैक्स बेनिफिट्स मिल जाते हैं। यहाँ पर जो भी आप इस पॉलिसी में प्रीमियम की पेमेंट करते हैं उसकी डिडक्शन इनकम टैक्स के 80C section में ले सकते हैं। इसी के साथ साथ जो भी यहाँ पर मैच्योरिटी पर अमाउंट आपको मिलता है वो भी इनकम टैक्स से यहाँ पर एग्जाम्प्ट होता है। इनकम टैक्स के टेन एंड डी सेक्शन में वो अमाउंट आपका जो मैच्योरिटी का होता है वो इनकम टैक्स से एग्जाम्प्ट होता है। उसके बाद अगर आप इस पॉलिसी पर लोन लेना चाहते हैं तो पॉलिसी शुरू होने के तीन साल बाद आप अपनी पॉलिसी पर लोन भी ले सकते हैं। और अगर आप अपनी पॉलिसी को सरेंडर कराना चाहते हैं तो पॉलिसी शुरू होने के तीन साल बाद आप अपनी पॉलिसी को सरेंडर करा सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं आपको एलआईसी के प्लान जीवन सरल की सभी इंफॉर्मेशन मिल गई होगी। और जैसे कि मैंने आपको कैलकुलेशन करके बताई है, वैसे अगर आप कैलकुलेशन देखना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया हुआ है, उस लिंक की मदद से आप वो कैलकुलेशन कर सकते हैं। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो वो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं जल्दी से जल्दी आपके कमेंट का रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। और अगर आप किसी और पुराने प्लान के बारे में जानना चाहते हैं तो वो भी आप कमेंट में बता सकते हैं। धन्यवाद।